आज की रेसिपी बहुत ही स्पेशल है क्योंकि यह सुपर फास रेसिपी है हम बनाएंगे चोले लेकिन बिल्कुल अलग तरीके से हम अलग से छोलो को नहीं उबालेंगे बिल्कि मसाले के साथ ही उसको पकाएंगे और यह फटापट बन जाती है तो आईए देखते हैं इसको दाल देंगे दो तेजपत्ते नालेंगे हम बड़ी लाइची दो लॉंग और थोड़े से काली मिर्चे इनको हल्का सा भून नो प्यास में अच्छा कलर आ गया है अब इसमें डालेंगे एक टेबल स्पून भर के जिंजर गालिक, तो बस मैंने जिंजर गालिक को मिक्सी में पीस लिया है और वह डाला है। इसको अच्छे से मिला लेंगे। तो तो आधी टीस्पून पाउर डाला है और इसको भी अच्षे से भूल लेगी से लुझे हुषदी को हमेशा थोड़ा सा जाता है नई तो इसके ब्जाता है। जब तक यहां टमाटर भुन रहे हैं मैंने यहां पर करीब 3 कप पानी एक पान में डाल दिया है और मैं इसमें डाल रही हूँ एक चम्मर चाई की पती और इसको हम बहुत अच्य से बॉइल कर लेंगे इसको डालने से छोले में बहुत बढ़िया वाला कलर आता है तो अगर आप इस तरह से खुली पत्ती यूज ना करना चाहें तो आप इसमें एक टी बैक डाल दें और इसको हम बॉइल होने देंगे और यह देखे हमारे टमाटर भी कापी भुन गए इस टाइम पर हम इसमें डाल देंगे और भी स्पाइसे तो यहां मेरे पास है आधी ती स्पून लाल अंदर तक बहुत जाए इसको बहुत अच्छे से अब हम फिर से भूल लेंगे और यहां पर है छोले तो इन छोलो को मैंने सिर्फ रात को भिगो दिया था और सुब इनका पानी हटा दिया है और यह उबले हुए नहीं है यह अभी कच्छे हैं मैंने करीब देड़ कप छो अब छोलो को मसाले में हमें एक लिस्ट टीन से चार उने तक अच्छे से भून ना है यह देखे मैंने चोलो को बहुत अच्छे से भून लिया और क्या बढ़िया कलर दिख रहा है इसमें अभी से तो मैं इसमें एक चीज डालना भूल गई थी वह है धनिया पाउडर तो इसको बस एक बार मिला देंगे और यहां पे हमारा चाई की पत्ती वाला पानी भी अच्छे से बॉयल हो रहा है, गास को आफ कर देंगे और इस पानी को छानके इस में डाल देंगे इसको हम फिर से बहुत अच्छे से मिक्स कर देंगे, तो इस टाइम आप छोलो में नमक चेक कर ले मतलब नमक परफेक्ट होना चाहिए otherwise छोले जो है टेस्टी नहीं बनेंगे तो मैंने टेस्ट किया मुझे नमक हलका सा कम लगा तो मैंने नमक और बढ़ा दिया है और अब हम कुकर को बंद कर देंगे और मीडियम फ्लेम पे इसमें कम से कम 5-6 सीटिया लगाएंगे छोलो में मैंने 5 सीटिया लगा ली थी फिर गैस को ओफ कर दिया था और आईए अब इनको खोल के देखते हैं तो ये देखे तो मैंने गैस को वापस से ओन कर दिया है और अब हम इसमें डालेंगे कुछ और चीज़ें तो यहाँ पर है मेरे पास थोड़ी सी कसूरी में थी आप्शनल है आप डालना चाहें नहीं तो छोड़ भी सकते हैं इसमें डालेंगे थोड़ा सा अमचूर पाउडर या खटाई पाउडर और थोड़ा सा काला नमक काले नमक छोलो में जरूर डालें आप इससे उसका टेस्ट बहुत ही बढ़िया आता है इस सब चीज़ों को बहुत अच्छे से मिला लेंगे और मैं आपको छोले दिखाती हूँ कितने अच्छे से गल गए हैं हमारे अब दबा के देखेंगे एकदम सॉफ्ट हो चुके हैं बस अब हम क्या करेंगे थोड़ इसे छोलो को हम इस तरह से कुकर की साइट पे तोल डेंगे इससे क्या होगा बहुत बढ़िया सी ग्रेवी बन के तयार होगी तो यह देखें हमारे छोले बन कर बिलकुल तयार है क्या बढ़िया कलर आया इसमें और आपने देखा यह फटाफट बन जाते है मतला हमें अलग से छोले ना बॉइल करने है ना कुछ करना है एक ही फ्रेशर को कर में आप मसाला बनाए उसमें छोले डाले और सीटिया लगा दे तो देखें क्या बढ़िया छोले तयार हो गए हम इनको गानिश कर देंगे थोड़ इसे कटे प्यास के साथ और हरी मिल्ची के साथ इस पर टाल देंगे हम थोड़ा सा देशी की इससे जो छोलो का स्वाध है वो डबल और ट्रिबल हो जाता है तो देखें लग रहे हैं कितनी मज़ेदार और बहुत ही टाइम सेविंग रेसिपी है फटा फट छोले बनके तयार हो जाते हैं आप भी ट्राइ करके जरूर देखिएगा बहुत बहुत टेस्टी होती है आपको आज का वीडियो बहुत अच्छा लगा हो अगली बार आपसे फिर मुलाकात होगी एक नए वीडियो के साथ तब तक के लिए टेक केर और बाबाए